तो गाइज मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी कि आप dry sindoor को किस ट्रिक के साथ लगाएं ताकि वो आपका एज इट इज़ रहे और smudge ना हो। तो मैंने एक ट्रिक नई खोजी है। अभी आपको क्या करना है, अच्छे से पहले तो मिड पार्टीशन कर लेना है और इसके लिए आपको चाहिए कोई भी कोकोनट वाला हेयर ऑयल। यहाँ मैं पैरासूट का aloe vera coconut hair oil ले रही हूँ। बस आपको चुटकू सा लगाना है, लेना है फिंगर पर इस तरह से और इसको मतलब रब नहीं करना, बस इस तरह प्लेस करना है, जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया। इसके बाद आपके जो लिक्विड sindoor के एप्लीकेटर होते हैं जो सूख जाते हैं, इनको फिर फेंका मत कीजिए इन एप्लीकेटरों को, ये आपके dry sindoor लगाने के बाद बहुत अच्छा वर्क करते हैं। ऑयल है जो आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लगाना, बस आपको मिड पार्टीशन करके हल्का सा लगाना है। और इसके बाद आपको इसकी हेल्प से लेना है sindoor और पीछे से लगाना स्टार्ट करना है। और देखा बिल्कुल भी इधर उधर ये नहीं होगा, अपनी जगह पर ही लगेगा और एकदम क्लीन तरीके से लगता है। आप इसी ट्रिक से अगर यहाँ तक का sindoor लगाते हैं तो भी लगा सकते हैं। और मुझे तो dry sindoor बहुत पसंद है। इन दिनों वेडिंग सीजन में आप ट्राई करिए, बड़ा ही एकदम अच्छा लुक देता है आपको। तो देखिए, और इसके बाद आप चाहें तो फिंगर से हल्का सा डैप कर सकते हैं और ये अब आपका कहीं भी नहीं जाएगा और एज इट इज़ रहेगा जब तक कि आप इसे हटाएंगे नहीं। तो मेक श्योर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, फॉलो कर लेना।